जय माता दी। दोस्तों, आप अगर किसी को चाहते हैं लेकिन उलझन ये है कि आपको ये नहीं पता कि वो व्यक्ति आपके लिए क्या सोचता है, या आपके अंदर पूछने की क्षमता नहीं है कि वो आपके लिए क्या फीलिंग रखता है। ऐसे में आपके मन में 24 घंटे यही चलता रहता है कि उनसे रिश्ता कैसे जोड़ा जाए, ऐसा क्या किया जाए कि वो भी आपको चाहने लगे। आपकी इसी उलझन को सुलझाने के लिए ही मैं लेकर आई हूँ आज एक बहुत ही अद्भुत मंत्र। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा मंत्र जिससे बोलते ही एक ऐसी शक्ति, एक ऐसी ऊर्जा उस व्यक्ति के मन में जगेगी, वो व्यक्ति जहाँ मर्जी हो इस दुनिया में, वो आपकी ओर सम्मोहित खुद ब खुद हो जाएगा, वो आपकी ओर खींचा चलाएगा केवल इस मंत्र से। ये मंत्र इतना शक्तिशाली है, अगर आपका कोई रूठ गया है या कोई आपको नापसंद करता है तो खुद ब खुद आपके पास आ जाएगा, आप दोनों का रिश्ता इतना गहरा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, अगर आप उन लोगों में से हैं जिनका प्यार एक तरफा है, और आज जान लीजिए एक ऐसा उपाय जो आपको आपके प्यार से मिलवा सकता है। जी हाँ, सिर्फ एक इस उपाय को करके आप दुनिया के किसी भी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं, उस व्यक्ति से अपने मन की हर एक इच्छा को पूरी करवा सकते हैं। आप जैसा जैसा करने को कहेंगे वो व्यक्ति बिल्कुल वैसा ही करेगा। तो चलिए मैं बताती हूँ इस वशीकरण विधि को आप कैसे करें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, एक रबड़ लेनी है और रबड़ के साथ आपको एक रुपए के दो सिक्के लेने हैं और इसी के साथ आपको एक कागज़ का टुकड़ा भी लेना है। तो चलिए मैं अब बताती हूँ आपको कि आपको करना क्या है। याद रखिए, ये विधि आपको सिर्फ और सिर्फ अमावस्या की रात को नौ बजे सारी सामग्री लेकर एक शांत जगह पर बैठकर करना है। तो सबसे पहले आपको क्या लेना है, एक पेन लेना है। पेन से कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखिए जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए एक महिला है जिसका नाम रीना है और उसको आप वश में करना चाहते हैं। रीना का सबसे पहले आप कागज पर नाम लिखें और उसके नीचे आप एक स्वास्तिक का निशान बना दें। जी हाँ, और उसी के बाद आपको क्या करना है, उसके नीचे आप अपना भी नाम अवश्य लिखें और उसके नीचे नाम लिखने के बाद आपको लिखना है एक मंत्र। जी हाँ, जो इस प्रकार है, ओम हरीम कलीम चित्र आणी स्वाहा। दोस्तों, ये वो मंत्र है जो आपको अपने और अपनी प्रेमिका के नाम के ठीक नीचे लिखना है। उसके बाद में उस कागज को आप अपने सर से तीन बार घुमाकर, जैसे घड़ी चलती है ठीक उसी प्रकार तीन बार घुमाकर इसे फोल्ड करके दोनों सिक्कों को कागज के बीच में आपको रख देना है और इसे रबड़ से बांध देना है, ठीक इस प्रकार।
आपको रबड़ से इस कागज को बांधना है। दोस्तों ध्यान रहे, ये विधि जब आप कर रहे हैं तो बंद कमरे में ही करें ताकि आपको कोई देखे ना, और बाद में दोनों सिक्कों को किसी गहरे कुएं या किसी खाई में फेंक दे। दोस्तों ऐसा करने के बाद जिस लड़की को आप अपनाना चाहते हैं या पूर्ण रूप से ये चाहते हैं कि वो लड़की आपके वश में हो जाए, तो एक बार ये विधि करके देखें और उसके बाद तुरंत कुछ ही घंटों बाद वो लड़की आपके प्यार में पागल हो जाएगी। जी हाँ, यदि आपके मन में कोई सवाल है, आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है, तो हमारा स्क्रीन पर ये नंबर है और जल्दी कीजिए इस नंबर पर संपर्क करें और अपनी समस्याओं का निवारण करें। तो दोस्तों खुशहाल रहें, अपने जीवन को खुशनुमा बनाएं। मैं लेती हूँ आपसे विदा। जय माता दी।